हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। Welcome to my channel SinghStudy Centre. Today topic is router networking devices. Video शुरू करने से पहले हम देख लेंगे कि networking डिवाइसेस कौन-कौन से हैं। First hub, second switch, then router, four bridge, fifth one is six gateway, six router, then repeater, last one is NIC. Last video में हमने हब और स्विच के बारे में हमने जान लिया था कि हब और स्विच क्या है। वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से चेक कर सकते हैं। टुडे टॉपिक हम कवर करेंगे आज Router. Router क्या है। हब और स्विच में हमने देखा था कि हब और स्विच ये है लोकल एरिया नेटवर्क के अंदर यूज किए जाते हैं। और हब और स्विच में एक कॉमन थिंग थी कि ये सेम नेटवर्क आईडी को कनेक्ट करने के लिए यूज हो जाता था। इसके अपोजिट Router में क्या है, Router में क्या है कि Router क्या करेगा कि डिफरेंट नेटवर्क आईडी को कनेक्ट करने के लिए यूज किया जाता है। चलो आज का टॉपिक शुरू करते हैं। Router. Router जैसे नाम से ही पता लगता है कि routing, routing करना, किसी भी डाटा को किस वे किस पाथ से जाएगा उसको वो पाथ डिसाइड करना, ये Router का काम है। Router का हम बोलते हैं कि पाथ डिटर्मिनेशन करना। पाथ डिटर्मिनेशन करता है सोर्स टू डेस्टिनेशन, जिसको जिससे डाटा भेजना है उसको बताएगा और जिसको, जिससे रिसीव करना है उसको बताएगा कि कौन से पाथ से वो रिसीव करेगा या कौन से पाथ से वो भेजेगा। Router एक्चुअली जो है वो लो लेयर थ्री का डिवाइस है। आगे हम देखें कि लेयर थ्री layer टू क्या है, बाकी ओ एस आई लेयर में आपको सब समझ आएगा। पर Router क्या है कि लेयर थ्री का device है, बट Router जो है वो layer टू में भी यूज किया जाता है। Layer two but layer two में जैसे layer टू थी आपकी data link लेयर और लेयर थ्री है आपकी नेटवर्क लेयर। Router जो है नेटवर्क लेयर का डिवाइसेस है, मतलब उसमें क्या करता है कि वो IP एड्रेस को देख के आपको ना डाटा को, पैकेट डाटा को या एक्सचेंज करता है आप एक आईपी से दूसरे आईपी को। बट जहाँ पे स्विच नहीं है और डायरेक्ट जो है Router जो है वो सिस्टम जो हार्डवेयर के साथ कनेक्ट है, उन केसेस में वो मैक एड्रेस को भी देख के का, आ, काम करता है। मैक एड्रेस को भी देख के काम कि कौन सा डाटा किसके पास भेजना है। जैसे स्विच का क्या काम था, स्विच क्या करता था, मैक एड्रेस को एक टेबल बनाता था, मैक का मैक एड्रेस का टेबल बनाता था अपने बीच में, और क्या करता था कि जो उसके लिए डाटा होता था उसी को भेजता था।
अभी स्विच के बाद क्या आ गया, पहले आ गया आपके सिस्टम हार्डवेयर आ गया, उसके बाद आप क्या आ गया स्विच या हब बोल सकते हैं, हब को भी लगा सकते हैं, स्विच को भी लगा सकते हैं। स्विच आ गया मैक एड्रेस का आपका layer 2 का device है, data link layer का है। थर्ड में आपका आ गया router, उसके बाद क्या आ गया router. आपके हार्डवेयर और router के बीच क्या आएगा आपका स्विच, और जहाँ पे आपका स्विच नहीं है वहाँ router क्या करता है, स्विच का काम भी करता है, मैक एड्रेस का भी, मैक एड्रेस का टेबल बनाएगा, उसी को उसी को आइडेंटिफाई करके और डाटा एक्सचेंज करेगा एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम के लिए। सिस्टम वन को अगर डाटा भेजना है कहीं दूसरी आईपी में, तो जहाँ जहाँ पे अगर बोल सकते हैं कि जहाँ डिफरेंट आईडी आ गई, जहाँ different network ID means network ID मतलब सेम आईडी ना हो, जैसे क्लास ए की आईपी हमने वन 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 ली थी, one one dot zero dot zero dot zero एक नेटवर्क आईडी एक आ गई, उस नेटवर्क आईडी को छोड़ के नेक्स्ट कोई अगर हम लगे वन टू वन थ्री ले लें, उसके लिए अगर दो नेटवर्क के बीच में अगर को, अगर कोई सिस्टम कोई एक्सचेंज डाटा एक्सचेंज करना है तो उसके लिए हमें router की जरूरत पड़ती है। अभी आप समझ गए होंगे। बाकी आगे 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 router को मॉड्यूल, Non-Modules, फिर उसके बाद static, डायनेमिक और default router कौन से होते हैं, तो इनके बारे में हम आगे जानेंगे और आगे एक्सप्लेन करेंगे, और हम बेसिक कंसेप्ट को ही लेके चलेंगे। ओके फ्रेंड्स, लेस्ट आगे चलते हैं, अभी देखते हैं आगे क्या है। Router, router क्या है? Router is a networking device. Router एक नेटवर्किंग device है that connected two or more network, जो दो से या दो से अधिक नेटवर्क को कनेक्ट करने के लिए काम आता है, बट उनकी जो है नेटवर्क आईडी अलग होनी चाहिए। सेम में भी काम आएगा बट डिफरेंट में भी काम आता है। बट सेम में हम स्विच भी यूज कर सकते हैं, but different IP network ID में हम स्विच को इस्तेमाल नहीं कर सकते, वहाँ router ही इस्तेमाल होगा। अच्छा, router is a interconnecting devices. Interconnecting से क्या समझते हैं आप? जिससे बोल सकते हैं कि इंटरकनेक्टिंग device वो होता है जो that can send and receive information from the internet. जो डाटा जो है इंटरनेट को सेंड भी करता है और रिसीव भी करता है थ्रू इंटरनेट, वो is called interconnect devices. Interconnecting मतलब इंटरनेट से कनेक्ट। नेक्स्ट है when a data packet is receive from one of the interface, किसी एक interface या किसी एक पोर्ट से जो एक नेटवर्क आईडी से कनेक्ट है उससे हम एक डाटा रिसीव करते हैं। उस डाटा को router जो है अपने अंदर जो उसके अंदर जो पूरी इंफॉर्मेशन फीड है उसके टेबल की कि कौन सा आईपी किस पोर्ट से कनेक्ट है और कौन से नेटवर्क आईडी से कनेक्ट है, उससे उससे इंफॉर्मेशन से in the packet to determine the ultimate destination. उस इंफॉर्मेशन से चेक करेगा कि डेस्टिनेशन एड्रेस कौन सा है, पैकेट में एड्रेस क्या दिया हुआ है। जैसे उसमें होता है ना नेटवर्क आईडी, ब्रॉडकास्ट आईडी, उसका क्या क्या दे रखा है, वो तो चेक करेगा। Then using information in its routing table, उसकी routing table से चेक करेगा और direct the packet to the next next network. तो क्या करेगा, पैकेट को जो है नेक्स्ट नेटवर्क में सेंड कर देगा। Router has a ability to maintain a routing table. उसके अंदर वो बताया था कि उसके अंदर एक टेबल मेंटेन करने की एक उसके अंदर एबिलिटी है कि वो टेबल मेंटेन कर सकता है, जिससे वो चेक करता है कि डेस्टिनेशन का एड्रेस क्या दिया है और उसी जिसका डाटा हुआ है, जिसका पैकेट है, उसी को भेजता है और किसी और को नहीं भेजेगा, जिसमें सिक्योरिटी अच्छी रहती है। Router decide the best path for forwarding the data packet to avoid collision. Main main जो बेसिक जो कंसेप्ट है router का वो यही है कि router क्या करता है, राउटिंग करता है। वो एक पाथ डिसाइड करता है कि कौन से पाथ से डाटा जाएगा। अगर जैसे router के पास अगर पांच अगर मतलब पाथ हैं तो वो router ये देखेगा कि किस में ज़्यादा डाटा है, ट्रैफिक किस में ज़्यादा है, तो जिसमें ज़्यादा ट्रैफिक होगा वो उसमें नहीं भेजेगा, दूसरे में भेजेगा किसी और ट्रैफिक में, ताकि ट्रैफिक जो है वो जल्दी जाए, उसकी स्पीड अच्छी रहे और सिक्योरली पहुंच जाए और उसमें अब कब कोलिजन ना हो। Next, router can choose best path across the internetwork using dynamic routing algorithm. Router क्या करता है कि वो पाथ डिसाइड करता है, जो उसका मेन काम है कि पाथ डिसाइड करता है to across the interconnecting network के थ्रू यूजिंग राउटिंग प्रोटोकॉल बोल सकते हैं या राउटिंग एल्गोरिथम टेबल बोल सकते हैं कि उसको डिसाइड कर, उसको देख के उस जो इन्फॉर्मेशन उसके अंदर फीड है पूरे आईपी को लेके, पूरे मैक एड्रेस को लेके, तो उनको उनको देख के वो क्या करता है, डिसाइड करता है कि कौन से पाथ से हमें डाटा भेजना है। Router can used both in LAN and WAN. मैंने आपको पहले ही बताया था कि LAN और WAN दोनों जगह हम router का इस्तेमाल कर सकते हैं, बट LAN में हम स्विच को भी इस्तेमाल करते हैं और router का भी इस्तेमाल करते हैं, बट WAN में हम वाइड एरिया नेटवर्क में हम ओनली router का इस्तेमाल करेंगे, but router used only in maximum हम क्या करते हैं, जैसे वाइड एरिया नेटवर्क के अंदर हम router का ही इस्तेमाल करते हैं। Router interface, router के interface कौन कौन से होते हैं, हमने आपको उसका router अगर देखा होगा आपने तो router के बैक साइड में कुछ पोर्ट्स दिए होते हैं, उनके जैसे उसमें दे रखा होता है कि Ethernet port दिया होता है, Fast Ethernet port दिया होता है, उसमें गीगाबाइट Ethernet port दिया होता है, ये उसके बाद होता है serial port होता है, कुछ उसमें पोर्ट्स दिए होते हैं उसमें router में, तो interface के लिए काम आते हैं। Transmission of data is very high. जैसे मैंने बताया कि अगर वो पाथ डिसाइड करता है कि कौन से पाथ में ट्रैफिक कम है और कौन से पाथ में ट्रैफिक ज़्यादा है, जिस जहाँ पे ज़्यादा ट्रैफिक होगा उस पाथ में वो क्या करेगा, डाटा को नहीं भेजेगा, उसके अलावा वो डाटा भेजेगा कहाँ से, जहाँ पे ट्रैफिक आपका कम था।
अब जब ट्रैफिक कम है तो क्या करेगा, हमारी जो स्पीड है डाटा की वो हाई रहेगी। Router is a layer three and layer two devices. Layer three और लेयर थ्री में आपके लिए, उसके लिए आपको ये ओ एस आई मॉडल समझना पड़ेगा कि ओ एस आई मॉडल क्या है और ओ एस आई मॉडल में आपका layer 2 और layer 3 डिवाइसेस कौन कौन। ओ एस आई मॉडल से क्या है, मतलब ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन मॉडल। उसमें हम लेयर, लेयर 1 किसको मानते हैं हम, physical layer, then data link layer और थर्ड आया नेटवर्क लेयर। कल हमने देखा था कि data link layer कौन सा है, अपना switch and hub is used in data link layer. पर जो हब को हम बोल नहीं सकते कि data link layer, क्योंकि उसमें मैक, मैक टेबल नहीं बनाता वो। और data link layer में क्या है कि वो मैक टेबल बना के डिसाइड करके उसके बाद वो पैकेट को एक्सचेंज करता है प्रॉपर डेस्टिनेशन एड्रेस को। और नेटवर्क में क्या है कि वो आईपी को देख के जो है डाटा को एक्सचेंज करता है। तो इसलिए हम Router को क्या बोलते हैं कि layer 3 का device भी है और layer 2 का भी device है, data link layer का भी है और नेटवर्क लेयर का भी। तो router is a layer 3 and layer 2 devices, that is layer 3 means network layer device and layer 2 means data link layer device. Okay, router has its 2 4 8 and router के अंदर कितने पोर्ट होते हैं? Router के आपने देखा होगा पीछे अगर Router में उसमें स्विच की तरह जैसे 48 स्विच में 48 पोर्ट होते थे, 64 या 24, इससे ज़्यादा पोर्ट, बहुत ज़्यादा पोर्ट होते हैं स्विच के अंदर उसमें। तो Router में क्या है, Router क्या करता है, Router में कम पोर्ट मिलेंगे आपको, 2 4 8 इतने तक आपको पोर्ट मिलेंगे Router में। Speed is 10 40 50 100 1 gigabytes, इतनी मैक्सिमम स्पीड आती है। क्योंकि आपने भी घर में अगर वाईफाई किसी ने फाइबर लगाया होगा तो उसमें भी देखा होगा आपने कि कितनी स्पीड दी होती है उन्होंने, चालीस, forty, fifty, one hundred, one fifty, four hundred, इतनी आपको उन्होंने स्पीड अपने ऑफर की होती है। तो ये स्पीड रहती है, इसे आप देख सकते हो कितना भी लिख सकते हो, हाँ ten, forty, fifty, hundred M B P S megabyte per second और उसके बाद 1 गीगाबाइट पर सेकेंड से। ओके, तो Router क्या है, राउटिंग के हिसाब से हम बोल सकते हैं कि Router क्या है, Router को हमने दो भागों में डिसाइड, डिवाइड कर दिया कि Router किस प्रकार के हो सकते हैं ज़्यादातर। Router में क्या आता है, एक मॉडुलर Router आता है, एक Non-Modular Router. Modular router और Non-Modular Router में कुछ डिफरेंस है कि रोट जैसे मॉडुलर Router है उसमें क्या है कि हम नंबर ऑफ पोर्ट्स को बढ़ा सकते हैं। उसके अंदर मॉडुलर Router में हम नंबर ऑफ पोर्ट्स को ऐड कर सकते हैं, उसमें बढ़ा सकते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि अपना डेस्कटॉप पीसी जो है उसके बैक साइड में अगर हम सीपीयू के बैक साइड में देखा होता तो उसमें पीसीआई स्लॉट दिया होता है। तो पीसीआई स्लॉट में हम क्या करते थे, जितना हमें नेटवर्क जो हमें जैसे अगर कुछ ऐड करना है, कोई हार्डवेयर डिवाइस उसमें कनेक्ट करना है, तो उसके क्या करते थे हम उसमें उसको ऐड कर लेते थे उसके पीसीआई कार्ड को, पीसीआई कार्ड दिया, स्लॉट दिया होता था।
तो उसमें क्या होता है, नंबर ऑफ पोर्ट्स हम ऐड कर सकते हैं Modular में। Non-Modular में क्या है, हम नंबर ऑफ पोर्ट्स को ऐड नहीं कर सकते। उसमें क्या है, जितने भी पोर्ट्स दे रखे हैं, जैसे आपके घर में ही वाईफाई लगा हुआ है, उसमें अगर फोर पोर्ट का आया तो फोर ही पोर्ट्स आपको मिलेंगे, उसमें आप ऐड नहीं कर सकते। तो ऐसे है कि Non-Modular में router में क्या है कि जो पोर्ट्स हैं उसको हम फिक्स फिक्स है वो हम उसको बढ़ा नहीं सकते। जैसे आपका लैपटॉप है, लैपटॉप में आपको आर जे फोर्टी फाइव का एक स्लॉट दिया होता है, आप उसको दो, दो या तीन या चार उससे स्लॉट में नहीं कर सकते, आपको वो फिक्स ही रहेगा। इसलिए हम बोल सकते हैं कि Non-Modular router जो है वो फिक्स है और Modular router क्या है उसमें क्या है कि हम ऐड कर सकते हैं, पोर्ट्स को बढ़ा सकते हैं। ओके, तो ये, ये फिगर है कुछ जिसमें क्या है, router वन ने कुछ डाटा रिसीव किया, मान लो ए से रिसीव किया, कोई डाटा रिसीव किया, तो वो आर वन क्या करेगा, जो चेक करेगा उस डाटा को, पहले उसको एनालाइज करेगा, उसका सोर्स डेस्टिनेशन एड्रेस देखेगा, एनालाइज करेगा, देन उसको क्या करेगा, अपने सेगमेंट में, अपने सेगमेंट के अपने जो नेटवर्क है, जो, जो उसके साथ जो interface पे नेटवर्क कनेक्ट है, नेटवर्क आईडी कनेक्ट है, उनको वो आ, देखेगा कि उनके अंदर तो नहीं है कि जिसको वो डाटा डेस्टिनेशन एड्रेस भेजना है। अगर उनमें नहीं है तो वो क्या करेगा, उस डाटा को नेक्स्ट router में ट्रांसफर कर देगा। तो क्या है, R one check the source and destination address. Router one ने क्या किया, सोर्स और डेस्टिनेशन एड्रेस को चेक किया of the packet in the routing table, जो उसके अंदर routing table उसने जो फिक्स करके उसने जो routing table जो प्रिपेयर किया था उसमें उसने अपने सेगमेंट में उसको चेक किया। So in the destination does not lie on the segment to which the router R1 is directly connected. जो आर वन के साथ जो डायरेक्टली कनेक्टेड है, जो उसके सेगमेंट में डायरेक्टली उनके interface के साथ, जो router के interface के साथ जो नोड्स कनेक्ट हैं, उनमें अगर वो डेस्टिनेशन एड्रेस नहीं मिलता है तो क्या करेगा, वो उस डाटा को नेक्स्ट router में फॉरवर्ड कर देगा। सेम वही नेक्स्ट फॉरवर्ड वही करेगा कि उसके सेगमेंट में है या नहीं है। अगर उसके सेगमेंट में नहीं है तो क्या करेगा, वो भी क्या करेगा, नेक्स्ट को फॉरवर्ड कर देगा। ओके फ्रेंड, तो आगे चलते हैं। Routing are defined in three types. Routing क्या, हम router को नहीं टाइप्स में डिवाइड कर रहे हैं, हम राउटिंग को कर रहे हैं। जो इसका बेसिक जो कंसेप्ट है router का, राउटिंग करना, की रूट डिसाइड करना, हम उसके हिसाब से हम इसको पार्ट्स में डिवाइड कर रहे हैं कि तीन टाइप्स में होते हैं, static और डायनेमिक। static और डायनेमिक ऑलमोस्ट सेम है। static और डायनेमिक में क्या है, एडमिन डिसाइड करता है कि उसको डाटा जो पैकेट है जो उसको वो कि कहाँ से किस पाथ से उसने उसको भेजना है, जो पैकेट है उसको किस पाथ से उसने भेजना है वो एडमिन डिसाइड करता है, उसको हम बोलते हैं static या default राउटिंग। Dynamic routing क्या है, dynamic routing में क्या है कि जो routing प्रोटोकॉल है वो डिसाइड करते हैं कि हम पैकेट को किस पाथ से हम भेजना चाहते हैं, किस पदार्थ से हम वो भेजेंगे, और ट्रैफिक को देख के कि किसमें ट्रैफिक कम है उस हिसाब से वो पाथ को डिसाइड करते हैं और routing प्रोटोकॉल खुद डिसाइड करके पैकेट को भेजता है। उसके बाद नेक्स्ट में हम लिख सकते हैं ऐसे टाइप्स ऑफ Router में भी लिख सकते हैं कि कौन-कौन से Router होते हैं। जैसे आपने देखा ही है कि वायरलेस Router भी होता है, जैसे घर में वाईफाई लगा होता है तो लैपटॉप के साथ हम कनेक्ट कर सकते हैं, तो वायरलेस Router के साथ होता है। वायर Router होता है जिसमें R J forty five cable के साथ हम कनेक्ट करते हैं। उसके बाद हम एच जी होता है, कोर Router होता है। तो ये सब हम उसमें एग्जाम्पल के तौर पे हम लिख सकते हैं कि कौन-कौन से टाइप ऑफ Router हो सकते हैं। Okay friends, thank you, thank you for watching my video. जय हिंद, जय भारत।